नमस्कार दोस्तो स्वागत आफ सभीका हमारे अपने ओजस गोट फार्म मत्यप्रदेश में दोस्तो जैसा कि आप लोग जानते हैं सर्दियों का मोसम चल रहा है जिसे कि ठंडी का मोसम भी का जाता है इस मोसम में बकरी पालकों में सबसे बड़ियों समस्या देखी गई है वो बकरी पालक बताते हैं कि सर्दी के मोसम में बकरे बकरियों बहुत कम खाना खाते हैं पूरा टाइम धूप सेकते रहते हैं अगर धूप निकलती है तो otherwise कोने में खड़े रहते हैं ऐसा क्यों होता है इसके पीछे सबसे में कारण होता है भक्रियों में अनडाइजेशन जैसा कि आप जानते हैं सर्दियों के मुश्म में भक्र बक्रियों को जंगल ले जाना या अगर इस टॉल फीट पर वक्री पालंग कर रहे हैं तो बाहर निकालना बहुत मुस्किल होता है ऐसे में बक्रिया बक्रियां ज़दा उचलपूद नहीं कर पाते हैं इससे वह जो भी खाते हैं वह समय से डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं अगर उन्हें एक बार पीड़ भर खा लिया तो वो पूरा दिन कुछ नहीं खाते हैं जब कि बक्रा बक्री दिन में तीन से चार बार ड्राइ फोडर खाते हैं जिससे कि वो डाइजेस्ट करके पचा लेते हैं फिर से उन्हें भूप लगती है फिर खाते हैं पर सर्दी के मोसम में ऐसा नहीं होता है सर्दी के मोसम में वो बहुत कम खाते हैं जिसकी बज़े से वो बहुत ज़्यादा कमजोर भी हो जाते हैं बटरी बोट पालक बताते हैं। एसम जो n जो ग्रोवथ होती है, जो वीड गैनिंग होता है। वह सर्दियों कर मोसम में बहुत कम होता है। यूछित ग्रोवथ में दनाव मिश्वर में। नहीं खा रहा है तो आप कुछ भी खिला लीजे वो नहीं खाएगा ऐसे में आपको उन्हें digestive टॉनिक तो देते रहना है इसके अलावा एक में कारण और होता है भूक ना लगने का लीवर का कमजोर होना क्योंकि जब बकरा बकरी कम खाएगा तो लीवर कमजोर हो जाएगा और अगर लीवर कमजोर हो जाएगा तो बकरा बकरी को भूक नहीं लगेगी फिर चाहिए आप भूक लगने की टेबलेट दे दीजिए या डाजेस्टो टार्निक दे दीजिए कितना अच्छा हरा-चारा या दाना विशन खिला लीजिए जब तक उनका लीवर परफेक्ट नहीं होगा लीवर मजबूत नहीं होगा उन्हें भूख नहीं लगेगी क्योंकि लीवर एक ऐसा पार्ट है उनकी बॉड़ी का जो कि भूक लगने में खाने को पचाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है जब बकरा बकरी का लीवर कमजोर हो जाता है तो वो धीरे-दीरे कमजोर होने लगता है उसकी ग्रोथ रूप जाती है तो लीवर को मजबूत करने के लिए कई तरीके मेडिसिन्स इंजेक्शन यूज करते हैं बकरी पालक भी कॉंपलेक्स देते हैं पर इन सब के अलावा भी बकरी पालकों की इंक्वेरी जारी थी कि सब क्या लीवर टॉनिक हम ठंड में बढ़ा दें अखि Pikachu जादा के सब्सक्राइब कारी चेंजेे, मातरा में ठंड में रुदुद्ध इंजेक्शन देकर लीवर को मजबूत कर सकते हैं आप इंजेक्शन देकर भूक लगा सकते हैं अपर जब तक लीवर टॉनिक नहीं देंगे उनका लीवर पावर्फुल होगा मेरे हाथ में लीवा टॉनिक रखी हूई है जो कि ब्रूटोन है यह ब्रूटोन जो है बहुत ही पावरफु लीवा टॉनिक है यह पांच लिकलर का एन है और अपने या अपने पास अखने होती है, इस्टॉप करके, जिससे कि कभी भी बक्रा बक्रियों को लिवर्टॉनिक देनी हो, या जो रूटीन हम फोलो करते हैं, रूटीन फोलो कर सकें, तो यह जो ब्रोटा लिवर्टॉनिक है, यह विर्वेक कमपनी का है, आप किसी भी अच्छी करें, इसमे आपका बक्रा बक्रा बे करें और यह जाएगा में वख़य alors आपका बक्रा बक्री बहुत जादा मजबूत, जमसे, और में rapid PY वह आपका बक्रा बटबहुत जाद हो जाएगा holiday, इसध्ड के मोसम में है günst मे तो इसध्र आप बखर्य बहुत निएक, अग्यम म जिससे weight gain भी अच्छा होगा तो दोस्तो इस थंड के मोसम में आप भी अपने बकरा बकरी को जो schedule में आपको बताया इस according livertonic देखर देखें result आप खुद देखेंगे आपके बकरा बकरी में आपको बहुत ही शांदा result देखर को मिलेगा और अगर आप अपने घर पर बना हुआ लिवाटानिक देना चाहते हैं तो भो भी दे सकते हैं जैसा कि हमने घर पर लिवाटानिक बनाना भी सिखाया है जिससे कि बकरी पालक मार्केट से लिवाटानिक लाना ना चाहें तो घर पर बना कर भी दे सकते हैं पर लिवा टॉनी जरूर दे तो आज के वीडियो बस इतना ही और अगर आज के वीडियो से रिलेटेड अगर किसी भी तरह कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स मा कर हम सो बात कर सकते हैं और इसी तरह बक्री पलंजुली जानकारी के लिए हमारी चेनल से जुड़े रहें अ